हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं पती पत्नी के प्यार और विश्वास का त्योहार करवा चोथ आ गया लेकिन इस बार करवा चोथ के त्योहार पर ग्रोहों की नजर है टेही जी हाँ हर साल करवा चोथ पत्च की चतुरती तिती को करवा चोथ का रखा जाता है इस रख के लिए मैलाएं काफी उत्साहित रहती है इस साल करवा चोथ का त्योहार 13 अक्टूबर को है लियाजा बाजार में करवा चौट से जुड़े सामान की बिक्री सुरू हो चुकी है पूरा बाजार करवा चौट के सामान से पटा बड़ा हुआ है जहां देखिए आपको वहीं पर करवा चौट से जुड़े हर साम अगली आसानी से मिल जाएगी वहीं इस दिन सोला संगार का बड़ा महत्व है यहाजा महिलाओं ने अभी से ही ब्यूटी पालर में अपनी बुकिंग कर रखी है वहीं करवा चौट को देखते हुए ब्यूटी पालर ने भी तरह तरह के ओफर्स अपने गरहा को कले निकाले है सोहागिन महिलाए इस दिन सोला संगार कर सौबहागवती की कामना के साथ पूरे दिन बिना खाए पिये इस व्रत को रखती है और फिर चंद्रदेव के दर्शन के साथ इस व्रत को खोलती है शादी के बाद पहला करवा चौट काफी मायने रखता है पहली बार करवा चौत का वरत रहने वाली नव विवाहित यूतियां इस वरत को लेकर काप भी उत्साहित रहती हैं लेकिन इस बार ग्रहों के खेलक ने उनके उत्साह पर पानी फेर दिया है करवाचौत का इंतजार कर रही नव विवाहित पत्नियां जो पहली बार अपने पती की लंबी कामना के वरत रहने वाली थी वो इस बार इस व्रत को नहीं रख पाएंगी इसकी वज़ा है कि इस साल करवा चौथ के वृत पर सुक्र ग्रहा अस्थ हो गया शुक्र ग्रह को सुखी व्यवाहत जीएन का कारक माना जाता है गुरू और सुक्र के अस्थ होने पर विवाह, मुंडन या कोई मांगलिक कार नहीं किया याता शुक्रग्रह एक अक्टूबर से 20 नौंबर तक अस्थ रहेगा जो तिस चास्त के अनुसार जो महिलाएं इस साल अपना पहला करवा चौध वरत रहने वाली हैं उन्हें इस बार इस वरत को नहीं रखना चाहिए क्योंकि सुक्रग्रह के अस्थ होने से उन्हें इस वरत का फल नहीं मिल पाएगा वहीं इसका प्रतिकूल असर आपके वैवाहिक जीवन पर पढ़ सकता है जो की वैवाहिक जीवन के लिए अशुब है लिएज़ा इस बार पहरा ब्रत रहने वाली महलाओं को इस ब्रत को छोड़ देना चाहिए वहीं करवाचौथ करवरत इस बार वही महलाए रह सकती हैं जो पहले सी ये व्रत करती चलि आ रही है लेकिन वो भी इस साल करवा चौत का उध्यापन नहीं कर पाएंगी इस बार करवा चौत का चांद राज साथे आठ बजे के करीब निकलने की उमीद है